आज हम बात करेंगे स्पेशल ट्रांजेक्शन्स, कुछ नई चीजें जिनको हमने रिकॉर्ड करना सीखना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम परचेज रिटर्न की बात करेंगे, ठीक है। परचेज रिटर्न। अब देखिए परचेज रिटर्न का मतलब क्या होता है, जब हम खरीदा हुआ माल वापस कर देते हैं तो इस केस में हम इसको रिटर्न आउटवर्ड भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रिटर्न आउटवर्ड्स, ठीक है। माल हम वापस कर रहे हैं, आउट मतलब बाहर जा रहा है, इसलिए हमने उसके लिए आउटवर्ड यूज करा। अब आप देखिए जब आप माल खरीदते हैं, जब गुड्स खरीदते हैं, ठीक है, हम गुड्स की बात कर रहे हैं, परचेज मतलब परचेज वर्ड ही गुड्स के लिए यूज होता है। अगर सिर्फ परचेज कहीं लिखे ना तो मतलब गुड्स होता है, गुड्स खरीद रहे हैं। जब आप गुड्स खरीदते हैं तो इफेक्ट कहां पर आता है? परचेज पर। परचेज आपकी बढ़ जाती है, खरीदारी बढ़ जाती है, और दूसरा क्रेडिटर्स पर, आपके क्रेडिटर्स भी बढ़ जाते हैं। समझ आ गया ना? अगर आपने, मैं उधार का एग्जाम्पल ले रहा हूं, उधार पे अगर आपने गुड्स खरीदे हैं, अब पहला स्टेप क्या होता है ये देखना कि हमारे इफेक्ट्स क्या हैं, दूसरा देखना कि जिस पे इफेक्ट पड़ा है उसका नेचर क्या है। अब परचेज का नेचर क्या है, ये कौन सी कैटेगरी में आता है? एसेट में आता है, एक्सपेंस में आता है, कैपिटल में आता है, लायबिलिटी में आता है, रेवेन्यू में आता है। तो फटाफट आप लोग मुझे आंसर दें। बेटा गुड्स हम खरीदते हैं टू जनरेट रेवेन्यू से बेचने के लिए, तो ऐसा कोई भी खर्चा हम कर रहे हैं जो रूटीन नेचर का है वो हमारा एक्सपेंस होता है, वो एसेट नहीं होता। क्या हम कसम खा के बैठे इसे लंबे टाइम तक यूज करेंगे? नो, हमें तो इसको बेचना है जल्दी से जल्दी, ठीक है। तो ये जो पैसा हम खर्च कर रहे हैं गुड्स के ऊपर, हमने परचेज करें गुड्स, वो हम किस लिए करें? ताकि जल्दी से जल्दी से बेच के रेवेन्यू कमाया जाए, जल्दी से जल्दी से कैश में कन्वर्ट करा जाए, रेवेन्यू में कन्वर्ट करा जाए, ठीक है। तो वो हमारा खर्चा है, नॉर्मल एक्सपेंस है। और क्रेडिटर्स हमारे लिए कौन सी कैटेगरी में आते हैं? उधार, लायबिलिटी, ठीक है।
Liability.
अब देखिए इन पे रूल्स क्या एप्लीकेबल है, एक्सपेंस बढ़ रहा है तो डेबिट होता है और लायबिलिटी बढ़ती है तो क्रेडिट। तो इसकी एंट्री हम क्या कर देते हैं Journal के अंदर, purchase account debit, purchase account debit to creditors account, यही करते हैं ना। समझ आई बात आपको ये?
Yes sir.
अब देखिए लेट से मैं क्रेडिटर्स का नाम रख देता हूं छोटू, छोटू नाम रख दिया, ठीक है। मेरे क्रेडिटर्स का नाम है छोटू, मैंने छोटू से माल खरीदा पचास हजार का, तो ये एंट्री मेरी हो गई फिफ्टी थाउजेंड की। अब पचास हजार का माल मेरे पास आ गया, मैंने कुछ माल वापस कर दिया, तो क्या आप इस एंट्री को रिवर्स कर सकते हैं? इसी एंट्री को आप रिवर्स कर दो एक बारी, तो एंट्री क्या हो जाएगी? अब क्रेडिटर्स अकाउंट डेबिट हो जाएगा। लेट से दस हजार का माल वापस करा तो दस हजार से डेबिट हो जाएगा, और परचेज अकाउंट क्या हो जाएगा?
परचेज अकाउंट क्या हो जाएगा? क्रेडिट हो जाएगा। क्या आपको बात समझ आई? गुड्स खरीदे तो ये एंट्री वापस कर दिए तो ये वाली एंट्री। समझ आ गई बात?
Yes sir.
अब देखिए, जब भी आप गुड्स वापस करेंगे तो परचेज अकाउंट की जगह आपने क्या लिखना है? परचेज रिटर्न अकाउंट लिखना है। क्या लिखना है? परचेज रिटर्न अकाउंट। इससे आपको क्लियर रहता है कि आपने कितने के गुड्स खरीदे थे वो अलग आ गए और उसमें से कितने के बेचे वो परचेज रिटर्न अकाउंट में अलग दिख रहे हैं। समझ आई बात? कि कितने का माल खरीदा वो परचेज अकाउंट में दिखेगा और कितने का माल वापस करा वो परचेज रिटर्न अकाउंट में दिखेगा। तो आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा समझना। तो हम एंट्री बना ली हमने। एंट्री क्या हो जाएगी? क्रेडिटर्स अकाउंट डेबिट। अच्छा, क्रेडिटर्स वर्ड की जगह सप्लायर भी आ जाता है कई बार, एक ही बात है, ठीक है। सप्लायर अकाउंट डेबिट टू कौन सा, क्या लिखेंगे, कौन सा अकाउंट क्रेडिट करेंगे? परचेज अकाउंट या purchase return account? Purchase Purchase return account.
Purchase return.
क्या ये बात आपको क्लियर है? और इसकी नरेशन क्या आएगी? इसको नरेट करोगे तो क्या लिखेंगे? Being goods returned to supplier. हमने गुड्स सप्लायर को रिटर्न कर दिए, ठीक है। बहुत अच्छे समझना ये बात, ठीक है। अब बताओ हम नेक्स्ट क्या करने वाले हैं? परचेज रिटर्न के बाद हम कौन सी रिटर्न करेंगे? सेल्स रिटर्न। क्या करेंगे? सेल्स रिटर्न। अच्छा फटाफट बताओ सेल्स का मतलब क्या होता है?
Return.
हमने गुड्स बेचे, return मतलब कस्टमर ने हमें वापस कर दिए, मतलब हमारा माल हमारे पास वापस आ गया, उसको हम बोलते हैं रिटर्न इनवर्ड।
H
क्या बोलते हैं? रिटर्न इनवर्ड। आ रहा है ना माल, तो रिटर्न इनवर्ड।
Inward.
इनवर्ड मतलब आना, आउटवर्ड मतलब जाना, ठीक है। तो रिटर्न इनवर्ड। अब फटाफट मुझे सेल की एंट्री बताओ। मैं सपोज पिंटू को, मेरा दोस्त है पिंटू, ठीक है, हमारे दोस्त तो इसी नाम के होते हैं जनरली, ठीक है, पिंटू, राजू, सोनू, ठीक है, आजकल नए नए नाम आ गए। अच्छा फटाफट बताइए, पिंटू को मैंने गुड्स भेजे तो एंट्री क्या हो जाएगी? स्टेप वन, स्टेप टू और स्टेप थ्री। पिंटू को मैंने सेल करा तो एंट्री क्या होगी? इफेक्ट कहाँ कहाँ आएगा? इफेक्ट, नेचर और हमारा तीसरा स्टेप क्या होता है? रूल। सेल पे इफेक्ट आया और हमने पैसा लेना है क्योंकि पिंटू को माल बेचा मतलब उधार की बात हो रही है यहाँ पे। सेल्स करी हमने, है ना, मेरी सेल्स बढ़ी और पिंटू, जब मैंने पिंटू को माल बेचा तो पिंटू मेरा क्या बन गया? डेटर। डेटर कौन होता है? जिससे हमने पैसा लेना होता है। बहुत अच्छा आदमी, ये हमें पैसा देगा, ठीक है, नाइस मैन।
ठीक है? अब देखिए, सेल बढ़ी, सेल का नेचर क्या होता है? सेल रिवेन्यू आइटम है, है ना? सेल क्या होता है? रिवेन्यू, कमाई। क्लियर है? और पिंटू, पिंटू हमारा डेटर है, पैसा देने वाला आदमी, पैसा देने वाला आदमी हमारे लिए क्या होगा? एसेट।
ऐसे
मेरा रिवेन्यू और एसेट्स दोनों बढ़ रहे हैं। रिवेन्यू बढ़ता है तो उसके लिए रूल क्या होता है? क्रेडिट। एसेट बढ़ती है तो उसके लिए रूल क्या होता है? डेबिट। यही होता है या गलत लिख दिया मैंने?
Debit.
यही होता है, है ना?
यही है।
हाँ, तो अब फटाफट इसकी एंट्री बनाओ। अगर मैं इसकी Journal एंट्री बनाऊंगा सेल की, हालांकि हमने कर ली है पहले, सेल की Journal एंट्री क्या हो जाएगी? पिंटू डेबिट हो जाएगा। पिंटू अकाउंट लिख दूं? सही है, पिंटू अकाउंट लिखना है ना?
नो।
No.
No, Pintu के आगे अकाउंट नहीं लिखना, ठीक है? तो पिंटू डेबिट और क्या हो जाएगा? टू सेल्स अकाउंट, ठीक है। कितना? जितने का भी, सपोज लेट से ट्वेंटी थाउजेंड की मैंने इसको सेल करी तो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज मैंने यहाँ पे लिख दिए। क्लियर है? अब पिंटू ने क्या करा? गुड्स वापस कर दिए। पिंटू की जगह हम डेटर भी लिख सकते हैं। डेटर मतलब कोई भी आदमी जिससे हमने पैसा लेना है, ठीक है। अब देखिए, पिंटू ने गुड्स वापस कर दिए, सेल्स रिटर्न कर दी, उसने कुछ गुड्स वापस कर दिए, तो इसी एंट्री को रिवर्स कर दो, फटाफट रिवर्स करो। फिर रिवर्स करोगे तो क्या होगा? सेल जो क्रेडिट किया था जिसको, वो क्या हो जाएगी? डेबिट हो जाएगी, और पिंटू जिसको डेबिट करा था वो क्रेडिट हो जाएगा, डेटर। समझ आई बात?
Yes sir.
Clear है? तो लेट से अगर पांच हजार के उसने पांच हजार के गुड्स उसने वापस कर दिए तो ये एंट्री आ जाएगी। लेकिन सेल की जगह हम क्या लिखेंगे? सेल्स नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे? Sales return account. Is this clear? Sales return की हमारी एंट्री क्या बन गई? सेल्स रिटर्न अकाउंट। अच्छा, सेल्स रिटर्न की जगह रिटर्न इनवर्ड भी लिख दोगे तो गलत नहीं होगा। Sales return account debit to क्या लिखेंगे? डेटर्स अकाउंट। क्या? डेटर्स अकाउंट या फिर कस्टमर अकाउंट भी लिख सकते हो आप, ठीक है। तो आज हमने दो नई बातें पढ़ ली। वो दो नई बातें कौन सी थी? परचेज रिटर्न और सेल रिटर्न को कैसे रिकॉर्ड करें। परचेज रिटर्न के लिए परचेज क्रेडिट और सप्लायर डेबिट, ठीक है। और सेल रिटर्न के लिए सेल डेबिट और डेटर्स क्रेडिट, ठीक है। अब इस पे बेस्ड हम क्वेश्चन करेंगे। मैंने देखा था एक क्वेश्चन के अंदर एक पॉइंट है, तभी मैंने आपको पहले ही बता दिया। चलो कुछ बातें और सीख लेनी है हमने, ठीक है। And that is discount या एक मिनट रुक जाइए। देखिए क्वेश्चन नंबर टू करते हैं, क्वेश्चन नंबर वन को हम स्किप करते हैं अभी। Question number two journal chapter का और टीएस ग्रेवाल बुक का, ठीक है। Journalise the following transaction of mister Rahul. अब ये ट्रांजेक्शन को हमने जर्नलाइज करना है और जर्नलाइज करने से पहले हमने प्रॉपर फॉर्मेट बनाना है। अब ये बुक का क्वेश्चन हम कर रहे हैं तो फॉर्मेट बनाएँगे। तो देखिए हमारा फॉर्मेट रेडी है। सबसे पहले हम यहाँ लिखेंगे किसकी बुक्स हम मेंटेन करें, in the books of messrs Rahul, और हम यहाँ क्या बना रहे हैं, Journal बना रहे हैं। पहला कॉलम हमारा डेट कॉलम है, दूसरा कॉलम हमारा पर्टिकुलर्स कॉलम, ठीक है, then L F column जो खाली रहता है, डेबिट कॉलम और क्रेडिट कॉलम जिसमें डेबिट और क्रेडिट के अमाउंट्स आएँगे। ये मेरा वर्किंग एरिया हो गया, ठीक है, ये मेरा वर्किंग एरिया है। यहाँ पे मैं स्टेप वन, स्टेप टू और स्टेप थ्री करके दिखाऊँगा। आपने भी लिखना है अभी, बाद में जब आपको आ जाएगा फिर आप लिखना छोड़ सकते हैं इसको, ठीक है। तो स्टार्ट कर रहे हैं हम पहली ट्रांजेक्शन से। देखिए पहली ट्रांजेक्शन है Rahul started business with cash. सबसे आसान बात, कौन बताएगा इसकी Journal एंट्री क्या होगी? कैश बढ़ा, कैपिटल बढ़ी, अब इसका नेचर क्या है? इफेक्ट वाला पार्ट हमने कर लिया, नेचर क्या है? कैश का नेचर क्या है? कैश इज एन एसेट, और कैपिटल क्या है? कैपिटल is a capital, ठीक है, ये कैपिटल की कैटेगरी में आता है। एसेट बढ़ती है और कैपिटल बढ़ती है, इनके फटाफट रूल्स बताइए। Capital, I repeat, started business with cash की हमेशा एंट्री क्या होगी?
Capital.
कैश टू कैपिटल अकाउंट, ठीक है। जो आइटम डेबिट हो रही है वो ऊपर आ जाएगी, कैश अकाउंट डेबिट, और जो आइटम क्रेडिट हो रही है वो नीचे आ जाएगी, कैपिटल अकाउंट क्रेडिट, ठीक है। कितने अमाउंट से? That will be one lakh rupees, ठीक है। इसके बाद आप इसको नरेट करेंगे और यहाँ क्या लिखेंगे? Being business started with cash, यही है ना इसकी नरेशन, कुछ गलत तो नहीं लिखा? और ये ट्रांजेक्शन हमारी हुई खत्म। फॉर्मेट में भी हमने इसको लिख दिया, क्लियर है? पेड इनटू बैंक, बैंक में पैसे जमा कराए साठ हजार रुपए दो जनवरी को। देखिए दो जनवरी हमने बैंक में पैसा जमा कराया, दो जनवरी की ट्रांजेक्शन। जब आप बैंक में पैसा जमा कराओगे तो इफेक्ट कहाँ आएगा? कैश और बैंक पे। कैश घटेगा और बैंक बैलेंस बढ़ेगा, ठीक है। कैश कम हुआ और बैंक बैलेंस बढ़ रहा है, दोनों का ही नेचर क्या है? फटाफट बताइए, दोनों का ही नेचर क्या है? तो दोनों ही एसेट है, एक एसेट कम हो रही है और दूसरी एसेट बढ़ रही है, ठीक है। तो इन that case जो एसेट कम हो रही है वो क्रेडिट और जो बढ़ रही है वो डेबिट। तो इस केस में बैंक डेबिट हो रहा है बैंक अकाउंट डेबिट और कैश अकाउंट क्रेडिट हो रहा है तो यहाँ क्रेडिट हो जाएगा। कितना अमाउंट है? सिक्सटी थाउज़ेंड साठ हज़ार। ठीक है, और इसको आप नरेट करते टाइम क्या लिखेंगे? Being cash deposited into bank ठीक है? Being cash deposited into bank third Jan को हमने गुड्स खरीदे bought goods from Messrs Singh and company twenty thousand question में कहीं नहीं बता रहा कि ये गुड्स हमने कैश खरीदे कैश में खरीदे हैं उधार पे। तो हम क्या मानेंगे बताओ फटाफट।
क्रेडिट
क्ली हम क्रेडिट पे मानेंगे इसको, ठीक है? तो थर्ड जनवरी को हमने तीस हज़ार के बीस हज़ार के गुड्स खरीदे सिंह एंड कंपनी से। अब गुड्स खरीदने की एंट्री देखो, वैसे तो हमने अभी भी करी है। इफ़ेक्ट कहाँ आएगा? गुड्स खरीदोगे तो परचेज पे, और दूसरा जिससे खरीदे उसको पैसा देना है, सिंह एंड कंपनी। आपके परचेज का नेचर क्या है? परचेज एक खर्चा है, रूटीन नेचर एक्सपेंस है गुड्स को खरीदना और उसको फिर बेचना भी है। सिंह एंड कंपनी, इसको आपने पैसा लौटाना है तो ये आपका क्रेडिटर बन गया। क्रेडिटर का मतलब क्या है? लाइबिलिटी। खर्चा बढ़ रहा है, खरीदारी बढ़ रही है तो और उधार भी बढ़ रहा है।
debit क्रेडिट
खर्चा बढ़ रहा है तो ये डेबिट और उधार बढ़ता है तो क्रेडिट। तो Journal entry क्या हो गई इसकी?
credit
इसकी Journal एंट्री हो गई परचेज अकाउंट डेबिट। याद हो जाएगा ये आपको, आगे जाके क्या होगा? कोई भी पूछे परचेज की एंट्री, अच्छा purchase to creditor, purchase to supplier, ऐसे बोलोगे आप, ठीक है? To Singh and company twenty thousand के हमने गुड्स परचेज कर लिए। क्लियर है? इसके बाद आपने इसको नरेट करना है बीइंग, ठीक है, goods purchased from Singh and company, ठीक है। आप देखिए वो कह रहा है पेड कार्टेज तीन सौ रुपए। कार्टेज क्या होता है? रिक्शे वाले को, किसी भी कार्ट वाले को पैसा देना। किस लिए देना? कई बार माल लाने के लिए और कई बार माल डिलीवर कराने के लिए, ठीक है। तो तीन जनवरी को आपने कार्टेज पे करी, तो इसको हम क्या लिखेंगे? कार्टेज का मतलब कार्टेज पे करी, तो कार्टेज का इफ़ेक्ट कहाँ पर आएगा? कार्टेज पे और कैश पे। कार्टेज हमारा खर्चा हुआ, समझ आई बात? और कैश हमारे लिए क्या है? एसेट है। जब आपने कार्टेज पे करी तो आपका एक्सपेंस बढ़ा और आपका कैश उसकी वजह से कम हुआ, तो यहाँ पे एक्सपेंस बढ़ता है तो डेबिट, एसेट्स कम, कम होती है तो क्रेडिट। एंट्री क्या आ गई? Cartage account debit to cash account. ध्यान से समझे, कोई भी खर्चा कभी भी पे होगा तो एक्सपेंस डेबिट होता है और कैश क्रेडिट होता है, ठीक है। ये धीरे धीरे आपको याद भी हो जाएगा।
कोई भी एक्सपेंस, चाहे सैलरी पे कर रहे हो तो सैलरी टू कैश आ जाएगा, बिजली का बिल तो बिजली का बिल टू कैश, टेलीफोन का खर्चा टेलीफोन का खर्चा टू कैश, खर्चे डेबिट होंगे कैश जाएगा, हमेशा ही यही होगा। Being cartage paid. Purchase furniture, furniture खरीदा आपने दो हजार रुपए का। अब फर्नीचर खरीदने की एंट्री क्या होगी? जब आपने फर्नीचर खरीदा दो हजार रुपए का तो उसका इफेक्ट कहाँ कहाँ आएगा? पहला इफेक्ट उसका furniture आया और आपके पास से कैश गया।
Setting
अब आप कहोगे सर यहाँ मेंशन तो है नहीं कहीं भी कि कैश गया नहीं गया, लेकिन यहाँ पता भी तो नहीं है किससे खरीदा, तो हम किसको क्रेडिट करें, नाम भी तो पता होना चाहिए किसको पैसा देना है। तो देखिए फर्नीचर मेरे लिए एसेट है और बिजनेस के अंदर एसेट बढ़ रही है और कैश भी एसेट है, कैश कम हो रहा है, तो यहाँ पे रूल क्या हो गया, furniture debit to cash. Clear है ये बात?
Yes sir.
Furniture account debit to cash account कितने का खरीदा था हमने, दो हजार रुपए का, तो यहाँ दो हजार की एंट्री आ गई। ठीक है, नरेशन आप इसकी खुद लिखने वाले हैं, बीइंग फर्नीचर परचेज्ड। इसके बाद place an order for HP printer for पंद्रह हजार, अमाउंट एडवांस पांच हजार। ठीक है, ये डेट क्या है इसकी, चार जनवरी है इसकी डेट। ठीक है, मुझे एक बात बताओ, छोटी सी बात, मैंने अपने दोस्त को एक प्रॉमिस करा कि मैं तुझे पचास हजार रुपए उधार दूंगा दस तारीख को, क्या ये फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन है या नहीं है आज की डेट में? मैंने अपने दोस्त को बोला कि मैं तुझे पैसा उधार दूंगा, प्रॉमिस करा, क्या वो प्रॉमिस फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन है, हाँ या ना? फटाफट बताइए। चलो एग्जाम्पल चेंज कर देते हैं। मेरा, मैं एक दुकान पे गया, मैंने वहां एक टीवी देखा, ठीक है, मेरे को अपने शोरूम के, अ, मतलब मेरे को अपने ऑफिस के अंदर एक टीवी लगाना है। मैं एक दुकान पे गया, सरगम इलेक्ट्रॉनिक्स। अब सरगम इलेक्ट्रॉनिक्स पे मैं जाता हूँ और मैं कहता हूँ भैया टीवी दिखाओ। उसने मुझे फिफ्टी थाउजेंड का टीवी दिखाया। मैंने कहा भैया मैं कल ले जाऊंगा। तो बताओ ये फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन हुई हाँ या ना? मैंने उससे बोला है कि मैं कल ले जाऊंगा, तो आप क्या आंसर करेंगे?
no. No.
Exactly the answer is no. ये कोई फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन है क्योंकि मैंने अभी लिया नहीं है, मैं लूंगा, है ना, जिस दिन लूंगा उस दिन ट्रांजेक्शन होगी। अब देखिए यहां पर क्या हो रहा है, वो ऑर्डर परचेज कर रहा है पंद्रह हजार के प्रिंटर का, लेकिन उसने पैसा कितना दिया है, एडवांस कितना दिया है, पांच हजार। तो क्या उसने प्रिंटर खरीद लिया या उसने ऑर्डर दिया, दोनों में से कौन सी बात सही है?
चलो, आपकी कंफ्यूजन सॉल्व करता हूँ। यस बिल्कुल ठीक बात है। अभी ऑर्डर दिया है, अभी माल खरीदा नहीं है। अभी हमने एचपी प्रिंटर लेने का ऑर्डर दिया है और उसको पाँच हज़ार रुपए दिए हैं। तो अभी हमारी जो फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन है, वो कितने की हुई है? वो प्रिंटर खरीदने की हुई है, वो एडवांस देने की हुई है। तो इसके लिए हम क्या लिखेंगे? एडवांस फॉर प्रिंटर क्या लिखेंगे? एडवांस फॉर प्रिंटर क्लियर है? आपने प्रिंटर नहीं खरीदा, आपने एडवांस दिया हुआ है। ठीक है? प्रिंटर आप उस दिन खरीदोगे जिस दिन बाकी पेमेंट भी कर दोगे और जिस दिन आपके नाम का बिल आ जाएगा। तो अब देखिए, आपने एडवांस दिया है एडवांस फॉर प्रिंटर और उसका इफ़ेक्ट कैसे, किस पे आएगा? दूसरा इफ़ेक्ट कैश पर। अगर आप कोई एडवांस दे रहे हो तो एडवांस देने का नेचर क्या होता है? एडवांस मतलब आपको भविष्य में उसके फ़ायदे मिलेंगे और जो चीज़ आपको भविष्य में फ़ायदा दे वो आपके लिए क्या होती है?
एसेट
एसेट। और कैश तो आपके लिए एसेट है ही। ये तो आपको समझ आ गया होगा कि कैश कम हो रहा है तो ये क्रेडिट ही होना है। और जब एक चीज़ क्रेडिट होनी है तो दूसरी क्या होनी है? डेबिट। ये तो रूल है ना? This is the golden rule संसार का नियम अकाउंटिंग वर्ल्ड का। ठीक है? तो एडवांस एडवांस नामक जो एसेट आइटम है वो इंक्रीज हो रही है। हमने एडवांस दिया तो एडवांसेस बढ़े। क्लियर है? तो इसकी एंट्री क्या हो जाएगी? यहाँ पे आ जाएगा एडवांस फॉर प्रिंटर अगर हमने प्रिंटर खरीदा होता तो एडवांस की जगह आता प्रिंटर अकाउंट कि भाई प्रिंटर एसेट बढ़ी। तो यहाँ आएगा advance for printer account debit to cash account ठीक है, और यहाँ अमाउंट क्या आएगा? पाँच हज़ार। कोई डाउट है तो you can ask हमने कैलकुलेटर खरीदा चार जनवरी को, हज़ार रुपए का। ये मेरे लिए कैलकुलेटर क्या है? ठीक है, यहाँ पर आते हैं हम। डेट क्या है? चार जनवरी। मैंने कैलकुलेटर खरीदा तो कैश तो गया, ये तो पता ही है। कैश तो कम हुआ, इसको तो क्रेडिट होना ही है, इसके जीवन में तो क्रेडिट होना ज़्यादा लिखा है। अब ये जो कैलकुलेटर खरीदा, कैलकुलेटर को मैं एसेट मानूं या फिर मैं नॉर्मल खर्चा मानूं? तो याद रहे, दिक लगेगा ये, कई बार कंफ्यूजन हो गया, अरे कैलकुलेटर की लाइफ भी ज़्यादा है, लंबे टाइम तक भी चलेगा, लेकिन इसकी लाइफ डेफिनेट नहीं है। डेफिनेट का मतलब पक्का नहीं है कि ये एक्सपेंस जो हम कर रहे हैं, इसके बेनिफिट जो है हमें एंड्योरिंग है। तो इसको हम अपने खर्चों के अंदर ही डालते हैं, ठीक है? और जनरली ऐसे खर्चों को हम स्टेशनरी एक्सपेंस में डालते हैं। कहाँ डालते हैं? स्टेशनरी एक्सपेंस, ठीक है? ये हमारा स्टेशनरी का पार्ट है। तो ये हमारा खर्चा बढ़ रहा है और खर्चा बढ़ता है तो डेबिट। समझ आइए आपको मेरी बात? देखिए तो यहाँ पर एंट्री क्या हो जाएगी? Stationery expense account debit to cash account. Ultimately है तो खर्चा ही, खर्चा डेबिट हो गया, कैश क्रेडिट हो गया, जैसा मैंने आपको कहा था वही हुआ, ठीक है। और यहाँ इसकी नरेशन आ जाएगी बीइंग कैलकुलेटर परचेज्ड। तो देखिए हमारी जो फोर्थ जैन की एक और ट्रांजेक्शन है, that is purchase computer through cheque. Cheque से हम कंप्यूटर परचेज कर रहे हैं, इसकी Journal एंट्री बनाइए फटाफट। तो इसका step number one, step number two and step number three आप बताएँगे मुझे। अगर आप कंप्यूटर खरीद रहे हो चेक से तो इफेक्ट आएगा, कंप्यूटर आपके पास आया और पेमेंट आपके बैंक अकाउंट से गई। कंप्यूटर को आप कौन सी कैटेगरी में डालोगे फटाफट बताओ। एग्जैक्टली, कंप्यूटर आएगा एसेट्स के अंदर, ठीक है, और एसेट्स के ऊपर रूल लगता है बढ़ती है तो डेबिट, और बैंक भी हमारी एसेट का ही पार्ट है, कम हो रहा है तो क्रेडिट। तो यहाँ पे फोर्थ जैन को हमारी जो एंट्री बन गई that will be debit वाली आइटम ऊपर कंप्यूटर अकाउंट डेबिट और क्रेडिट हो जाएगा टू बैंक अकाउंट। तेरह हजार रुपए यहाँ पर आ गया बीइंग कंप्यूटर परचेज्ड, ठीक है। अब आ जाते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रांजेक्शन पे, that is six Jain को देखो पोस्टेज पे हो रही है। पोस्टेज का मतलब क्या होता है, जब आप किसी को खत भिजवाते हो, चिट्ठी भिजवाते हो, तो आप क्या देते हो, कोरियर करवाते हो, ठीक है। पोस्टेज पे करते हो आप, वन फिफ्टी रुपीज पोस्टेज आपने पे करी छह जनवरी को, तो इफेक्ट कहाँ पर आएगा, मैं ऐसा करता हूँ इसको थोड़ा सा रब कर देता हूँ, ठीक है, ताकि मेरी जगह बच जाए। ये देखिए सिक्स जैन को जब मैंने पोस्टेज पे करी तो इफेक्ट आया पोस्टेज पर, पोस्टेज पे करी और कैश पर। पोस्टेज का नेचर क्या होगा, खर्चा हुआ ये तो, और cash हमारे लिए एसेट है, ठीक है।
Expense asset
खर्चा बढ़ रहा है, एसेट कम हो रही है, खर्चा बढ़ता है डेबिट, एसेट कम होती है क्रेडिट। खर्चा कोई भी पे करो वो डेबिट हो जाएगा और कैश हमारा क्रेडिट हो जाएगा, ओके। तो सिक्स्थ ऑफ जनवरी को हमारी एंट्री आ जाएगी postage account debit to cash account, कितनी पोस्टेज पे करी, वन फिफ्टी रुपीज। यहाँ उसकी नरेशन आ जाएगी जो आप लोगों ने लिखनी है। हाँ जी, इसके बाद देखिए सोल्ड गुड्स फॉर कैश चार हजार, आपने सेल करें गुड्स आठ जनवरी को, तो आठ जनवरी को आपने गुड्स सेल करे हैं। जब हम गुड्स सेल करते हैं तो सेल्स हमारी बढ़ जाती हैं और कैश भी हमारा इंक्रीज हो जाता है। सेल का नेचर क्या है, सेल का नेचर क्या आएगा, रेवेन्यू, और cash का नेचर क्या आएगा, एसेट।
revenue
रिवेन्यू बढ़ रहा है, एसेट भी बढ़ रही है, रिवेन्यू बढ़ता है तो क्रेडिट, एसेट बढ़ती है तो डेबिट।
डेबिट।
आठ जनवरी को यहाँ पे आ जाएगा cash account debit, cash account debit to sales account, ठीक है जी। चार हजार रुपए की आपने कैश सेल करी है।
Being good sold for cash ये आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है? अब आते हैं नेक्स्ट ट्रांजेक्शन पे। 9 जनवरी को sold goods to Messrs Sharda and company दस हज़ार। हमने शारदा एंड कंपनी को दस हज़ार का माल बेचा, लेकिन कैश बेचा है उधार, ये आप मुझे बताओगे। फटाफट बताओ। कैश बेचा या उधार?
उधार।
उधार बेचा, ठीक है? तो अब एक बात बताओ, शारदा एंड कंपनी को अगर हमने उधार माल बेचा तो शारदा एंड कंपनी हमारे लिए क्या बन गई? डेटर। क्या बन गई? डेटर। और डेटर हमारे लिए अच्छे लोग होते हैं, बुरे लोग?
अच्छे लोग।
अच्छे लोग, पैसा लेना इनसे, एसेट्स, ठीक है?
अच्छे।
एसेट्स बढ़ गई और दूसरी तरफ़ सेल भी बढ़ गई। सेल रिवेन्यू है, रिवेन्यू भी हमारा बढ़ गया, ठीक है? डेटर्स बढ़ते हैं, एसेट बढ़ती है तो डेबिट और सेल बढ़ती है तो क्रेडिट। पहले कैश माल बेचा था तो कैश डेबिट, अब हम उधार माल बेच रहे हैं तो बंदे का नाम आ जाएगा शारदा एंड कंपनी। अकाउंट मत लिखना क्योंकि ये नाम है, नाम के आगे अकाउंट नहीं आता, बिज़नेस का नाम है, ठीक है? टू सेल्स अकाउंट, कितने का माल बेचा भाई, कितने की सेल करी हमने यहाँ पर? टेन थाउज़ेंड की, ओके, टेन थाउज़ेंड की हमने यहाँ सेल कर दी। Being good sold to Sharda and company, okay. अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रांजेक्शन पर, नरेशन भी आ जाएगी यहाँ पर इसकी। अब देखिए, पेड कार्टेज 200, कार्टेज का मतलब क्या होता है? रिक्शे वाले को पैसे देना, ठीक है, जिससे भी हम सामान लेकर आ रहे हैं, जिस कार्ट पे हम सामान रख के लेकर आ रहे हैं। तो 9 जनवरी, 9 जनवरी की बात है ना, हाँ 9 जनवरी को हमने कार्टेज पे करी। जब हम कार्टेज पे करेंगे तो कार्टेज खर्चा है और कैश, तो इसका हम बिना कुछ करे, बिना वर्किंग करे डायरेक्ट खर्चा डेबिट होता है जी, कार्टेज अकाउंट डेबिट। अब हमें याद होने लग गया थोड़ा थोड़ा, है ना, कि खर्चा डेबिट होता है तो cartage account debit to cash account, okay. कितना अमाउंट था? दो सौ रुपए, टू हंड्रेड, ये आ गया यहाँ पर, ठीक है। बीइंग कार्टेज पेड, ये हम यहाँ पे कर देंगे। Paid to Messrs Singh and company on account सत्रह हजार पांच सौ। अब ये ऑन अकाउंट का मतलब क्या है? देखिए दो तरीके होते हैं पेमेंट देने के, तीन तरीके वैसे। पहला, आप एडवांस दे रहे हैं। दूसरा, आपके पास एक बिल आया, उस बिल की आपने पेमेंट करी। तीसरा, कि आपने सिर्फ पेमेंट करी, ना आपने एडवांस उसको लिखा, ना आपने उसको किसी बिल के अगेंस्ट करी, आप पेमेंट कर रहे हैं, बाद में देखा जाएगा कि वो पैसा हमने किस लिए दिया, बाद में एडजस्ट कर लेंगे। तो कह रहा है जो भी बैलेंस था, मतलब कह सकते हैं कि कोई भी बैलेंस था उसके अगेंस्ट हमने उसकी पेमेंट कर दी, ठीक है। तो सत्रह हजार पांच सौ रुपए हमने उसको पेमेंट करी सिंह एंड कंपनी को, ठीक है, पंद्रह जनवरी। अब पंद्रह जनवरी को आप किसी को पेमेंट कर रहे हो, उसका नाम क्या है? सिंह एंड कंपनी।
ठीक है? पेमेंट कर रहे हो कैश। ऑन अकाउंट का मतलब कभी ये नहीं होता कि आप बैंक से पेमेंट कर रहे हो। वो पेमेंट पेमेंट आपने करी है ऑन अकाउंट मतलब उसको पैसा दे रहे हो, उसके अकाउंट का पैसा दे रहे हो, चाहे वो कैश हो या बैंक हो। तो कितना पेमेंट? सत्रह हज़ार पाँच सौ की आपने पेमेंट करी। पेमेंट हम किसको करते हैं? जिनको हमने पैसा देना होता है मतलब क्रेडिटर्स, जो हमारे लिए लाइबिलिटी होती है। जैसे ही आप लाइबिलिटी को पेमेंट करोगे तो लाइबिलिटी कम हो जाएगी और लाइबिलिटी कम होने का रूल क्या होता है? डेबिट। और आपने पेमेंट करी तो आपकी एसेट्स भी क्या हो गई? कम हो गई, उसका रूल क्या होता है? क्रेडिट। तो 15 जनवरी को अगर आप देखें तो एंट्री क्या हो जाएगी? Singh and company debit to cash account 17,500। याद रहे ऑन अकाउंट का मतलब ज़रूरी नहीं कैश पेमेंट करी हमने उनकी उसके अकाउंट की पेमेंट करी है, वो कुछ भी दिया हो हमने उसको, तो यहाँ हम कैश ही पे करेंगे। इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ लो। Next, sold goods to Messrs Ray and company. ठीक है, रे एंड कंपनी को हमने माल बेचा 5600। अब बताओ कैश बेचा उधार?
उधार।
उधार, ठीक है। अब सेल्स बढ़ती है तो हमें पता ही है क्रेडिट होता है, है ना, पांच हजार छह सौ रुपए। और किसको बेचा? रे एंड कंपनी, डेबिट हो जाएगा, ठीक है, पांच हजार छह सौ। अगर आप कहोगे वर्किंग नहीं करी तो देखो Sharda and company to sale करा था हमने, वो भी उधार की सेल थी, ये भी उधार की सेल है। क्लियर है? कोई doubt?
Yes sir. No.
Next, उसके बाद receive cheque from Sharda and company in full settlement of amount, ये इसको अंडरलाइन करना है। कह रहे शारदा एंड कंपनी को हमने नौ हजार सात सौ पचास रुपए मिल गए इससे हमें, और इससे सेटलमेंट हो गई। अब शारदा एंड कंपनी को हमने माल कितने का बेचा था? फटाफट देखिए कितने का बेचा था?
Ten thousand.
Ten thousand. पैसे कितने मिले?
Nine thousand seven hundred fifty.
नौ हजार सात सौ पचास। अब यहाँ पे थोड़ी सी आपको नई बात सीखने को मिलने वाली है, ठीक है, और वो नई बात क्या है देखिए, सत्ताईस जनवरी, सत्ताईस जनवरी को शारदा एंड कंपनी ने आपको कितने पैसे दिए? चेक से नौ हजार सात सौ पचास। तो आपके पास चेक आया और चेक कहाँ जमा हो जाता है? बैंक में, ठीक है। तो आपके बैंक में नौ हजार सात सौ पचास बढ़े, ठीक है। दूसरी बात, ये पैसा किसने दिया आपको? शारदा एंड कंपनी ने नौ हजार सात सौ पचास दिया, लेकिन आपने लेने कितने थे? दस हजार। शारदा कंपनी और आपके बीच में रिलेशन क्या था? शारदा कंपनी आपके लिए क्या थी? डेटर। क्या थी?
Debtors.
Debtor.
Debtor.
Debtors.
वो भी क्या होते हैं?
एसेट्स।
ऐसे
9750 मिले 10000 के बदले में, बाकी ढाई सौ रुपए खत्म। तो मतलब आपने उनको एक चीज और दे दी जिसको हम क्या बोलते हैं?
डिस्काउंट।
डिस्काउंट अलाउड। कितने का? ढाई सौ रुपए। अब आप कहोगे सर बाकी सब जगह दो आइटम, यहाँ पे आ गई कितनी आइटम? दो से ज्यादा, तीन।
तीन।
जब आपकी आइटम दो से ज्यादा हो जाती है तो हम इसके लिए जो एंट्री पास करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? क्या लिखा मैंने यहाँ पे?
कंबाइंड entry
combined entry, या फिर एक और वर्ड लिख रहा हूं मैं, ये क्या लिखा मैंने? कंपाउंड एंट्री। क्या? कंपाउंड एंट्री। समझ आई बात? अभी तक सिंपल एंट्री चल रही थी, अब कौन सी एंट्री आ गई? कौन सी एंट्री आ गई? कंपाउंड एंट्री।
कंपाउंड
ठीक है, अब देखो डिस्काउंट देना आपकी कौन सी कैटेगरी में आएगा? मैं आपको दो ऑप्शन दूंगा, दो में से एक है, खर्चा या रेवेन्यू।
खर्चा।
खर्चा, शाबाश, खर्चा होगा, बिल्कुल ठीक। एसेट्स बढ़ रही है, डेबिट कितने से बढ़ रही है? इतने अमाउंट से। शारदा एंड कंपनी डेटर्स कम हो रहे हैं, एसेट कम हो रही है, क्रेडिट। खर्चा बढ़ा क्योंकि डिस्काउंट दिया है, डिस्काउंट दिया तो डेबिट। ठीक है, अब आप देखिए इसकी Journal एंट्री क्या हो जाएगी? बैंक अकाउंट हो रहा है डेबिट। मुझे लगता है दोनों साइड इक्वल नहीं आएंगी। 9750 डिस्काउंट अलाउड अकाउंट डेबिट कितना? 250। और शारदा एंड कंपनी क्या हो रहा है? क्रेडिट हो रहा है 10,000 से। क्या ये दोनों साइड इक्वल आ रही है? अब आप ही मुझे बताओ, मुझे कैलकुलेशन में थोड़ा मेरा हाथ टाइट है। ठीक है, तो इस एंट्री को हम बोलते हैं, इसको आप हाईलाइट भी कर सकते हो। हमने कौन सी एंट्री सीखी करनी? कंपाउंड एंट्री। मतलब दो से चाहे जितनी मर्जी चीजें ज्यादा हो उसको हम बोलते हैं कंपाउंड एंट्री। ठीक है, दो तक सिंपल एंट्री। ओके, चलो आगे। नेक्स्ट है हमारा पेड इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस, बिजली का बिल पे करा हजार रुपए। बहुत सिंपल सी बात है, इसके लिए हम वर्किंग नहीं करेंगे। ठीक है, इसके लिए हम वर्किंग नहीं करेंगे। बिजली का बिल पे करा तो पैसा गया तो क्रेडिट होता है, पता है ना आपको, और खर्चा हमेशा क्या होता है? डेबिट। तो यहां आ जाएगा इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस अकाउंट डेबिट हजार रुपए, और यहां आ जाएगा बीइंग इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस पेड। ठीक है जी, कोई दिक्कत इसके अंदर? पेड सैलरी पंद्रह सौ रुपए, सैलरी पे करी लो, इसमें भी कौन सी बड़ी बात है, अब सैलरी भी हमारा खर्चा है, तो सैलरी खर्चा होने के नाते ये डेबिट हो गया। कितनी सैलरी पे करी? पंद्रह सौ रुपए, है ना, फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज, तो ये हमारा डेबिट हो गया।
ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट ट्रांजेक्शन हम देखते हैं। Paid rent of building by cheque, half of building is used by proprietor for residential use. कह रहे हैं हमने चेक से रेंट पे करा पाँच हज़ार और आधी बिल्डिंग प्रोप्राइटर यूज़ करता था अपने रहने के लिए। ध्यान से समझेंगे, इंपॉर्टेंट मार्क करेंगे आप इसको, ठीक है, इसको इंपॉर्टेंट मार्क करेंगे। देखिए आप रेंट पे कर रहे हैं पाँच हज़ार, जिसमें से प्रोपराइटर जो है वो रह रहा है आधे पोर्शन के अंदर, तो बताओ आधा रेंट किसको पे करना चाहिए? प्रोपराइटर को, और आधा किसको पे करना चाहिए? बिज़नेस को। समझ आ गई बात? यही होना चाहिए ना, ठीक है। जो प्रोपराइटर का रेंट भी अगर हमने बिज़नेस से पे कर दिया तो उसको हम क्या नाम देंगे? ड्रॉइंग्स। और ये हमारे खर्चों के अंदर सिर्फ़ कितना डाला, डाला जाएगा? ढाई हज़ार रुपए, ठीक है। तो रेंट के खर्चे में जो मेरा रेंट एक्सपेंस के अंदर जो अमाउंट आएगा वो सिर्फ़ ढाई हज़ार आएगा, और खर्चा बढ़ता है तो डेबिट। बाकी जो ढाई हज़ार है वो ड्रॉइंग्स में चला जाएगा। ड्रॉइंग्स क्या होता है? ड्रॉइंग्स हमारी कैपिटल को कम करती है, और कैपिटल कम होती है तो डेबिट। और हमारे पास से तीसरा इफ़ेक्ट कहाँ पर है? कैश गया। कैश हमारे लिए एसेट है, एसेट कम होती है तो क्रेडिट। तो अगर आप ध्यान से समझें तो रेंट अकाउंट हमारा डेबिट हो जाएगा ढाई हज़ार से, तो हमारे खर्चों में चला गया ढाई हज़ार, बाकी हमारा जाएगा ड्रॉइंग्स के अंदर, क्योंकि बाकी हमारा बिज़नेस का खर्चा नहीं है, वो है प्रोप्राइटर का पर्सनल एक्सपेंस। और हमारी जेब से कितने पैसे गए? पाँच हज़ार। अगर इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ लो। चलो अब हम आगे चलते हैं, यहाँ तक आपको समझ आ गया। ड्यू फॉर पर्सनल यूज़ साढ़े तीन हजार, ये तो और आसान है, ड्रॉइंग करिए जी, और ड्रॉइंग आपको पता ही है ड्रॉइंग डेबिट होगी। ड्रॉइंग्स का मतलब क्या है? बिज़नेस से पैसा निकालना, और कैपिटल कम हो रही, कैपिटल कम पहले भी हुई थी तो हमने ड्रॉइंग को क्या करा था? डेबिट। साढ़े तीन हजार बिज़नेस से निकाले, ड्रॉइंग्स में चले गए, और कैश हमारा कम हो गया साढ़े तीन हजार, ठीक है। नरेशन आ जाएगी being amount withdrawn for personal use. Hopefully आपको यहाँ तक समझ आया होगा, ठीक है। बाकी हम नेक्स्ट क्लास के अंदर मिलेंगे।